प्राइगर जीला मुख्याला इस्तित प्राइवेट बैंक में आज सुबहा करोडों की डकैती हो गई बैंक खुलते ही कार में डकैत पूचे और चाकू के बल पर मैनेजर समेटी स्टाफ को बंदक बना लिया ब्रांच मेनेजर ने जब इसका विरोध किया तो उसे चाकू मार कर जखमी कर दिया गया 36 गड़ की यह सबसे बड़ी डकैती बताई जा रही है इससे पहले कभी भी ऐसी घटना सुबह में नहीं हुई है बैंक डकैती की घटना ने पूरे प्रदेश को हिला कर रट दिया है राइगड और राइगड से सटे जीलो में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है राइगड पूलिस सहर से आने जाने वाले मुख्य मारगों पर नाके बंदी कर आरोपियों की तलास में जुट गई है फिल हाल आरोपी पूलिस की पुटर से बाहर है बता दे की आधे दरजन से ज्यादा आरोपी आज सुबह करीब 9 बजे ढिमरापूर रोट पर इस्तिन एक्सिस बैंक में ग्रहक बनकर पूचे थे जैसे ही बैंक खुला तो सभी आरोपी ग्रहक के भेस में बैंक के अंदर चले गए बैंक के अंदर कैशियर बैंक मेनेजर अपने अपने काम पे लगे हुए थे इस दवरान आरोपियों ने अपने पास रखे हत्यार निकाले और बैंक कर्मियों को जान से मानने की दमकी दी आरोपियों के हाथ में हत्यार देख, बेंग कर्वियों में अफरा तफ्री मच गई इस दौरान कुछ आरोपी बेंग मेनेजर के पास आये और टैस वाले लाकर को फुलवाने का दबाव बनाने लगे मैनेजर के द्वारा मना करने पर एक आरूपी ने अपने हाथ में रखे चाको से हमला कर दिया इस हमले के बाद डकैल बैंक के लाकर से साथ करोड उपर लेकर फरार हो गए दस बजे के आसपास बैंक के द्वारा हमारे डायल 112 पे सूचना दी गई कि एक कुछ लोग अग्यात बदमासाओं के द्वारा डकैती करने की सूचना दी गई जिस पर ततकाल जो है यहां बैंक में मैं भी आया और हमारी टीम के द्वारा सभी लोग आये बरिश्ट अदिकारी भी उपस्तित हुए और घटना को देखा गया उसमें पता चला कि उनके बैंक मैनेजर के जांग में चाकू मारा है और स्टाफ को बंदक बना करके उनके द जिसा में काम करना सुरू किया अभी एमाउंट वो लो कैलकुलेट नहीं कर पाये हैं लेकिन कैलकुलेट होने के बाद फिर आपको बता दिया जाए रही है रकम की अभी पुष्टी उन्होंने नहीं किया है वो होते ही है आपको सुचना देंगा बैंक कर्मियों के बताया अनुसार लगभख 6-7 आरूपयों की ये संख्या बताई जा रही है आपास के पास अधियार बताया जा रहे हैं कुछ के पास चाकु थे इसा बताया जा रहे है से सीटीविव उन्होंने टेंपरिंग किया है उसका अभी पाल लिया जा रहा है उसका बैक अप लिया जा रहा है और उसके बात करके नाके कि क्या पॉइंट दिया गया है बैंक मैनेजर जक्मी हुए है जैसे प्रात्मी को प्चार कर वो वापस लोट गया है उनसे हम लोग बातचित कर रहे हैं अब बताया गया है अभी इनिसियल है आप लोग से टीवी फूटेज देखने के बाद फिर आप लोगों को आगे क्लिय घटना की जानकारी मिलने के बाद अड़कंप मच गया एसेसपी सदानन और फुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुँचे हुए है जाच फिलहाल जारी है बैंक मैनेजर को भी गंबीर हालत में अस्पताल में भरती कराया गया है बैंक के अंदर हुई ड़कैती की घटना में जुड़ गई है पुलिस को आसंका है कि आरोपियों ने इस ड़कैती के लिए पहले से योजना बनाई थी घटना से पहले रेकी की गई और फिर वारदात को अंजाम दिया गया आरोपियों को पता था कि बैंक में सुबह के समय भीड नहीं होती इसलिए पूरी योजना के तहत ड़कैती की इस बड़ी वारदात को अंजाम दिया गया फिलहल पुलिस जांच में जुड़ गई है पुलिस ये भी पता लगा रही है कि आखिर बैंक में कितनी नगदी थी